हेलो क्रिकेट लवर्स, एक तरफ है आरसीबी की टीम जिसके साथ पिछले मैच में बहुत अच्छा मोमेंटम था, बहुत अच्छी टीम और बड़े खिलाड़ियों की वापसी हो रही है आरसीबी की टीम।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
एक तरफ आप देखें मुंबई इंडियंस, वो काफ़ी क्लोज मैच हारे हैं और बहुत आसानी से उनके हाथ से चला।
गजब बेइज्जती है।
क्या मुंबई इंडियंस की टीम बदलाव करेगी, दोनों ही टीमें कहाँ स्टैंड करती हैं और क्या रिजल्ट हो सकता है इस मैच का, जान। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मुकाबला होकर आया महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में। यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला हुआ था जो कि दिल्ली और हुआ था लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में, और काफ़ी बेहतरीन मुकाबला हुआ था और वो चेज़ हो गया था काफ़ी अच्छे तरीके से। अगर आपकी टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो कम से कम आपको 170 से 180 तक क्रॉस करना पड़ेगा कैसे ना कैसे करके, तभी आप यहाँ अच्छी फाइट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर हार भी सकते हैं। ज़्यादातर चांस यही बनते हैं क्योंकि यहाँ पर ड्यू फैक्टर बहुत ज़्यादा होगा। यहाँ पर पेसर्स को मदद मिलेगी शुरू के जो पावर प्ले के ओवर्स होंगे, जैसे ही आगे के टाइम बढ़ेगा वैसे वैसे बॉल हाथ से स्लिप होने लग जाएगी। अब बात करते हैं कि क्या कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकती है दोनों टीमें, उसके पीछे की वजह भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आरसीबी की टीम को जानते हैं। इनकी टीम में जो ओपनिंग वो डुप्लेसी आपको पता है कप्तान है इनके, उनके साथ अनुज रावत, ये शायद लास्ट मैच हो सकता है क्योंकि इनको टेस्ट कर रहे हैं, इनके हिसाब से जैसी इनसे एक्सपेक्टेशन है उस हिसाब से परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो देखते हैं कि अनुज रावत को शायद एक और चांस दे सकते हैं। वहीं तीसरे नंबर पर आपको देखने वाले विराट कोहली लेजिट, उसके बाद आपको मैक्सवेल की वापसी दिख सकती है, फिर आपको Dinesh Karthik as a finisher का रोल, फिर आपको शाहबाज अहमद दिख सकते हैं। देन उसके बाद दो बैट्समैन चॉइस हो गया तो डेविड विली ऑलराउंडर या फिर शर्फिन रदरफोर्ड, वो भी पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेते हैं, वो उनको खिलाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये जाने वाले हैं विली के पास, विली अच्छे बल्लेबाज भी हैं और आपको ओवर भी निकाल के दे सकते हैं। उसके बाद आपको हसारंगा नज़र आएंगे, हसारंगा के बाद आपको नज़र आने वाले हैं हर्षल पटेल, जो कि काफ़ी ज़्यादा टर्निंग पॉइंट है, बड़े बड़े मौक़ों पर बड़े ओवर अच्छे डालते हैं। उसके बाद आपको सिराज और फिर आपको नज़र आएंगे आकाशदीप। तो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं ना, आकाशदीप अच्छी गेंदबाजी करते जा, जा रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें मुंबई इंडियंस की, तो मुंबई इंडियंस की टीम की बल्लेबाजी तो काफ़ी हद तक सही है, परंतु बात करें उन वो जो मैच हार रहे हैं, वो जो पैटर्न गेंदबाजी के जो बीच के ओवर है उनकी वजह से हारे, तो गेंदबाजी में कुछ परिवर्तन नज़र आ सकता है। इनके जो ओपनर होंगे ईशान किशन और रोहित शर्मा, तो मैं रोहित शर्मा से बड़ी इनिंग्स देखना चाहूँगा क्योंकि रोहित शर्मा बिल्कुल भी नहीं चल रहे हैं और उनसे कम से कम वो 150 प्लस स्ट्राइक रेट से रन बनाए। तीसरे नंबर पर आपको दिख सकते हैं सूर्य कुमार यादव, पिछले मैच में भी चले थे, और फिर उसके बाद तिलक वर्मा नजर आएंगे, देन आपको पोलार्ड नज़र आएंगे, फिर आपको डिवाल्ड ब्रेविस, ब्रेविस को शायद ऊपर अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए, वो बहुत अच्छा कर सकते हैं। ब्रेविस के बाद आपको नज़र आ सकते हैं फेबियन एलन या फिर Tim David. David medium medium bowling करते हैं और जो फेबियन एलन है लेफ्ट आर्म स्पिनर है और राइट हैंड बैटिंग करते हैं, लंबे हिट लगाते हैं। उसके बाद आपको नज़र आ सकते हैं मॉर्गन अश्विन, टाइम मिल्स और बुमराह या थम्पी। मैं चाहूँगा कि ना टाइम मिल्स की जगह पे आप उनादकट को खिला दीजिए, उनसे अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं ये। और यहाँ पर जो भी टीम चेस करेगी उनके लिए एडवांटेज होने वाली है। और यहाँ पर मेरे हिसाब से आरसीबी आपको जीत की तरफ दिख रही है क्योंकि मुंबई इंडियंस का मोमेंटम खराब है। अगर आरसीबी अपना मोमेंटम ग्रैब कर ले तो आरसीबी एक स्ट्रॉन्ग टीम बनकर उभर कर सामने आ रही है और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। आप अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें और आरसीबी की तरफ से जो एक्स फैक्टर साबित होने वाले हैं वो कहीं ना कहीं मैक्सवेल हो सकते हैं, क्योंकि वो आ रहे हैं और काफ़ी अच्छा करके आए हैं और काफ़ी लंबा गैप हो चुका है। अगर मैक्सवेल ना भी चले तो डुप्लेसी की परफॉर्मेंस बहुत मायने रखेगी और मुंबई इंडियंस के खिलाफ वो हमेशा अच्छा करते हुए नजर आते हैं। वहीं मुंबई इंडियंस की बात करें तो जो उनके middle order batsman Tilak Varma या फिर डिवाल्ड ब्रेविस में से कोई आपको बड़ी परफॉर्मेंस करते हुए दिख सकता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, अच्छे लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।